आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
हेलो स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि figure shows a transparent hemisphere of radius 3 centimetre made of a material of refractive index 2। Part A में आपसे पूछा गया है a narrow beam of parallel rays is incident on the hemisphere as shown in figure, are the rays totally reflected at the plane surface. ठीक है, तो देखो डायग्राम को पहले देखते हैं फिर समझते हैं कि हमें पूछा क्या गया है। तो इस तरह से ये hemisphere है, इस hemisphere पे क्या हो रहा है, रेज आ रही है, पैरेक्सियल रेज है, ठीक है, इस तरह से इंसिडेंट कर रही है। तो आपको बोला गया है कि जो फ्लैट सरफेस है यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या ये रेज वापस अंदर ही घूम जाएंगी जिसे हम टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन भी बोलते हैं, या फिर क्या ये रेज बाहर निकल जाएंगी। तो उस फिनोमिना को जानने के लिए हमें पता होना चाहिए क्या क्रिटिकल एंगल, अगर इंसिडेंट एंगल क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होगा, ठीक है, क्रिटिकल एंगल हमें पता होना चाहिए, अगर इंसिडेंट एंगल क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होगा तो क्या होगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो आ, लगाते हैं यहाँ पे इस सरफेस के लिए, फ्लैट सरफेस के लिए फॉर्मूला इंसिडेंट एंगल और क्रिटिकल एंगल के लिए, और क्रिटिकल एंगल को फाइंड करते हैं। तो N one sine I is equals to I क्या होगा, थीटा सी, क्रिटिकल एंगल अगर हम फाइंड करना चाहते हैं तो, और N two sine R, R क्या होगा 90 डिग्री, ठीक है, आर की वैल्यू होगी 90 डिग्री। देखो N one sine I is equals to N two sine R होता है स्नेल्स लॉ। साइन आई अगर मुझे फाइंड करना है क्रिटिकल एंगल, तो क्रिटिकल एंगल के लिए क्या होता है, रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन एंगल जो होता है वो होता है 90 डिग्री। तो मैंने क्रिटिकल एंगल रख दिया इंसिडेंट एंगल और 90 डिग्री रख दिया रिफ्रैक्शन एंगल। तो एन वन क्या है 2, क्योंकि कांच से इस, इस hemisphere से कहाँ जा रही है, इस hemisphere से रे जा रही है एयर में, ठीक है। तो N one sine theta C is equals to N two है एयर तो उसका 1, साइन 90 यानी कि 1, तो साइन थीटा सी की वैल्यू जो आपके पास आएगी वो आएगी one by two. So theta C की वैल्यू आपके पास आ गई 30 डिग्री। तो भाई क्रिटिकल एंगल जो है वो क्या है, 30 डिग्री है, और इंसिडेंट एंगल है वो कितना है, 45 डिग्री है। तो incident angle is greater than critical angle. अब क्रिटिकल एंगल से जब ज़्यादा है इंसिडेंट एंगल तो हम बोल सकते हैं कि इस सरफेस पे, फ्लैट सरफेस पे क्या होगा, टोटल इंटरनल रिफ्रैक्शन होगा। ये सारी की सारी रेज क्या होंगी, जो पैरेक्सियल रेज आ रही हैं वो वापस इसी मीडियम में घूमने लग जाएंगी, ठीक है। अब बी पार्ट की तरफ चलते हैं। बी पार्ट में हमें क्या बोला गया है कि Find the image formed by the refraction at the first surface, ठीक है। देखो फर्स्ट सरफेस से जो refraction होगा, यानी कि आपको बोला गया है इस सरफेस से, ठीक है, इस सरफेस से जो refraction होगा उसके बारे में बात की गई है। इस, ये फर्स्ट सरफेस है, पहले यहीं पे आ रही है रेस, ठीक है, तो एक कर्व्ड सरफेस हो गई। इस सरफेस से जो refraction है हो रहा है उसके बारे में पूछा गया है कि जो इमेज होगी वो कहाँ बनेगी। तो refraction from curved surface क्या होता है, देखो बी पार्ट अगर मैं सॉल्व करूँ तो वो होता है mu two upon V minus mu one upon U is equals to mu two minus mu one upon R, where R is the radius of curvature. तो इस सरफेस के लिए, कर्व्ड सरफेस के लिए मैं क्या करता हूँ, साइन कन्वेंशन इधर मान लेता हूँ पॉजिटिव और इधर मान लेता हूँ नेगेटिव, जिधर जाए काम की रेस उस डायरेक्शन में पॉजिटिव में मान लेता हूँ। तो म्यू टू, म्यू टू क्या होगा, देखो म्यू टू होगा इसका, ठीक है, ग्लास का, और म्यू वन होगा एयर का, ठीक है। अब देखो म्यू टू की वैल्यू लिखता हूँ मैं, ग्लास का refractive index two divided by V मुझे फाइंड करना है, माइनस म्यू वन की वैल्यू क्या है, म्यू वन की वैल्यू है वन और यू की वैल्यू क्या है, देखो ये रेज कहाँ से आ रही है, इनफाइनाइट से आ रही है, ठीक है, पैरेलल रेज है, पैरेक्सियल रेज है, इनफाइनाइट से आ रही है, बहुत दूर से आ रही है, तो पीछे की side minus infinite is equals to mu two, two minus one upon R. R measure करने के लिए मुझे इस डायरेक्शन में जाना पड़ेगा विच इज थ्री सेंटीमीटर, तो लिख दिया थ्री। ओके, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, two upon V plus one upon infinite, ये हो गया जीरो इज इक्वल्स टू ये हो गया वन बाई थ्री, ठीक है। तो दिस इंप्लाइज वी की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स सेंटीमीटर। पॉजिटिव आने का मतलब क्या है कि जो इसकी इमेज बनेगी वो इधर इसी डायरेक्शन में बनेगी, ठीक है, इधर की साइड छः पे बनेगी, ठीक है, इस पोल से छः सेंटीमीटर दूर बनेगी, ठीक है। अब पहुंचते पहुंचते हैं हम थर्ड पार्ट पे। थर्ड पार्ट में हमें क्या पूछा गया है कि find the image formed by the reflection और by the refraction at the plane surface, ठीक है। जो प्लेन सरफेस पे इमेज फॉर्म होगी, प्लेन सरफेस से रिफ्लेक्शन या refraction जो भी होगा उससे जो इमेज फॉर्म होगी वो फाइंड करनी है आपको। अब देखो फ्लैट सरफेस पे तो क्या होगा, फ्लैट सरफेस पे तो टोटल इंटरनल reflection होगा, क्योंकि हमने ये तो फाइंड किया हुआ है कि इंसिडेंट एंगल जो है वो क्या है, आपके क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा है, ठीक है। तो जब इंसिडेंट एंगल क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा हो गया तो ऑब्वियसली यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा reflection, ठीक है। और ये सरफेस जो होगी वो किसकी तरह एक्ट करेगी, मिरर की तरह। तो ए की जो ये ए पॉइंट है, ठीक है, ये जो रेज आ रही हैं इनका जो बनेगा, ठीक है, मान लो कि यहाँ पे तो ये सरफेस तो मिरर की तरह एक्ट करने लग जाएगी, ऑब्जेक्ट जहाँ कहीं भी होगा, तो हम बोलेंगे कि image will form in front of A.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।